करोना महमारी से आज दुनिया भर में दहशत है अज दुनिया भर के वैग्यानिक इसकी वैक्सीन बनाने में चुटे है पर मेरी मौत की बचा एक ऐसी बिमारी बनने वाली थी जिसका इलाज इंसानी दिमाग कभी नहीं धोन पाया अब हम तुमसे डरने नहीं वाले समझे अच्छा तो हमारी बिल्ली हम पर ही पंजा मारे ही हमने कभी सोचा भी नहीं था हमें तुमसे ऐसे बात करनी पड़ेगी हलो? हलो? नमस्कार आदाब क्राइम पेट्रोल सतर के आज के इस एपिसोड में मैं अनूप सोनी आप सब का स्वागत करता हूं पूरी दुनिया पूरी मानव जाती इस करोना के संकट से जूज रही है लेकिन हमारा देश करोना के अलावा कई और वाइरिसे से भी जूज रहा है जैसे के अंद विश्वास पाकंड, जाती बाद, अन्याए गरीवी और महिलाओं पर अत्याचार ये सब ऐसे वाइरिस हैं जो धीरे-धीरे हमारे समाच को बिमार करते जा रहे है महिलाओं पर अत्याचार करने वाइरिस जो कि सबसे खतरनाक वाइरिस है इसने महिलाओं के अस्तित्व को ही कटगरे मे लाकर खड़ा कर दिया है और इसी वाइरिस के कारण महिलाओं को आए दिन महिला होने की सजा भुगतनी पड़ती है। आज का ये केस इसी वाइरिस से जुड़ी एक कहानी है। कुसूम, तुम ये चौकल छोलो छोड़ो बिटा हम कर लेंगे साथ, जा तूम। मा, लोकडाउन कुलने तब ओफिस तो जाना नी, खुर्सी पर पैठे पैठे देखो कितने मोटे हो गये हम। इसी बहाने घर का थोड़ा चूला चोका, अगर की साफ सफाई करेंगे न, तो थोड़ा अनुभाव भी ले लेंगे। क्या पता, इसी बहाने थोड़ा सा बजन कम हो जाए हमारा? अरे लीचे बजाए हमारा कुसुम, तुमारा तो पता नहीं, थेकिन यह लोकडाउन ख़तम होते तक हम गिसी भी टिकिया बन जाएंगे। करुना वाइरस के चक्कर में तीन तीन बार कपड़े बजलते हैं पर अंको दो दो बार कपड़ा बहना पड़ता है। अरे वीदी, अब तेंक्शन त्यू लेती हो, कोई बात नि, आपका भी थोड़ा बत लेंगे। कभी-कभी हम भी कपड़ा लोग्या करेंगे। किका है? अरे पने बढ़ के भईया कानू भी बाट लिजिये। कि लोगड़न से पहले तो काम लगानी और बाहने वाले समय में रोजगार कि इना मारा मारी होने वाला है। तो क्या कि जिगा महराज, का चमत का बिखाएंगे। का चमत का बिखाएंगे। पापा, हम अभी आते हैं, हाँ? तुम हमको डर के फोन के हो या हमको डराने को फोन के हो? डर्लिंग, कैसी बाते कर रही हो? ये मीठी-मीठी बाते ना, तो करो ही मत हम से. हम तुमको अपना प्यार जाहिर करने के लिए फोन के हैं, और तुम वाइदेंस पर उत्तराई हो? तुम पर तो अब भरोसा ही नहीं रहा? अरे, क्यों बात का बतंगड बना रही हो? नहीं था टाइम, इती लिए नहीं कि एक ओल. अच्छा, हमाज बात सुनो. हाँ मसकान, हमने तुम्हें अभी email भेज देंगे. ठीक है, ओके बाई. किसे बत कर रही थी? कुछ नहीं भाईया, वो हमारी कलीक का फोन था, ओफिस के कुछ काम से फोन किया था. अच्छा, तो वर्क फ्रोम होम. हाँ भाईया, यह अनुभोवी बड़े कमाल का होता है. अगर आपका जौब होता, तो आपको भी बता चलता. कुछू? हाँ? अर तुम्हारा वर्क फ्रोम होम चल रहा है ना? तो कहां जाने की तयारी में हो? ममी, वर्क फ्रोम होम तो हमारा तभी होगा ना जब हमारा लैपटॉप चार्ज होगा और हमारा चार्जर खराब हो चुका है. यही पास में, मारूफ गंज में हमारी एक सहेवी रहती है. हम तुरंत उसे चार्जर लेकर आ जाएंगे. अच्छा तो ध्यान से जाना, अज जल्दी काम खुतम करके सिधे घर आना. जी ममी, तुरंत आ जाएंगे. आ हुआ मेडम, कोई समस्या है, तो हमको बताईए ना. हलो? हाँ, शीतल लीदी. वो हमारी स्कूटी खराब हो गई है. स्कूटी खराब हो गई? अच्छा, अभी कहा हो तू? वो, यहाँ, अनिसाबाद की हापे. पर कोसम, तुम तो मारूफगन जाने वाली थी ना. तुमारी स्कूटी अनिसाबाद में कैसे खराब हो गई? वो हमको, हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का कान था. सोचा, वो भी लिप्टा ले. और वैसे भी, अभी लॉकडाउन के चलते, कई भाहर जाना तो होता ही नहीं है. तो बबलु भाईया है न, वो तुमारे पीछे ही निकले थे. लिख भरी उनको फोन करो, क्या पता वो तुमारे आसपास ही हो? बबलु भाईया, हमारे पीछे निकले थे. हाँ, अच्छा तुम रुको, हम बबलु भाईया को फोन करके बोलते हैं, वो तुमें अनीसा बाद से पिक कर लेंगे. हाँ, ठीक है, चलेगा. इतना देर हो गया, अंधेरा होने चाह रहा है. ना कुसुम का फोन लग रहा है, ना बबलु का फोन लग रहा है, हाँ, हमको चिंता हो रहा है, गली मुहला पूरा सून हो गया है. अरे मम्मी गबराईये मत, उन दुनों को फोन का बैटरी खतम हो गया होगा. अरे तो दुन्नों का बैटरी यह के साथ है खतम हो जाएगा हाँ हमको कुछ ठीक नहीं नग रहा है हमरा मन गढ़ा रहा हमरा दुन्न बच्चा ठीक है कि नहीं अब इस लोगडाउन में साधन भी नहीं है कैसे खुजने जाए उनको अब शंकर का बेटा मन तो उसके बास बाइक है ना तुम अपनी ममी का ख्याल रखो ठीक है और अगर वह वापीस आजा है तो हमको फोन करना जी पापा कुरोना वाइरस की पहले लॉकडाउन की रात में जब पूरे देश में कर्फ्यू था तब एक परिवार के दो भाई बहन कुसुम और बबलू लापता थे उनके पिता रामनात उनको ढूनने की नाकाम कुशिश कर रहे थे और उनकी मा दुर्गा और बहन शीतल सकते में थे और सुबह होते होते पुलिस भी बबलू और कुसुम की तलाश में जुट गई थे जब आप लोग को मालूम है कि सहर में लॉकडाउन लगा हुआ है बाहर नहीं निकलना है तो कुसुम को रुखना चाहिए था ना वो हमको हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का कान था सोचा वो भी लिपटा ले अच्छा तुम रुको हम बबलू भाईया को फोन करके बोलते हैं वो तुम्हें अनिसाबाद से पिक कर लेंगे हाँ ठीक है चलेगा हलो अरे का आप आठेशी तल का ये फोन कर रही हो भाईया वो कुसुम को स्कूटी है ना अनिसाबाद में खराब हो गया है आप उसको पिक कर लेंगे तो यहां बबलू अनिसाबाद में कुसुम से मिला था सरू हमको नहीं मालूम हमने जब दुबारा फोन किया तो दोनों को सब्सक्राइब कर दोना था इस तो नहीं बताई थी हमको कहीं ऐसा तो नहीं कि कुसुम आप लोगों से सच चुपा रही हो हो सकता है कुसुम का किसी लड़के साथ अफैर चल रहा हो यह क्या बोल रहा है साब हमारी कुसुम ऐसी नहीं है सर वहां पर एक फीमेल का सैंड किस सब देखके तो लग रहा है कि यहां पर कुसुम के साथ सरूर कुछ कलेत हुए माना के सबूत मिला है लेकिन कुसुम का स्कूटी यहां पर खराब हुआ तो क्या कुसुम स्कूटी समेत गाइब होगी और उसका भाई बबलू वो बाइक समेत गाइब है ऐसे कई सवाल है जिनके जबाब कुसुम और बबलू के घर वालों से भी नहीं मिले थी जैसे के कुसुम घर से निकली थी मारूफ गंज आने का कहकर यहीं पास मैं मारूफ गंज में हमारी एक सहेवी रहत यह हम तुरंट उसे चाजर लेकर आ जाएंगी तो क्या मारूफ गंज में कुसम कि कोई सहेली थी या फिर घर से बाहर निकलने के लए उसने अपने परिवार वालों से जूट बोला था हमको फलवारी शरीफ में दो मिनट का कान था तो फलवारी शरीफ में ऐसा कौन के लिए मारूफ गंज से लेकर फुलवारी शरीफ और अनीसाबाद के कई इलाकों में छान बीन शुरू की गई कुसुम और बबलू के दोस्तों पडोसियों और रिष्टेदारों से भी सवाल जवाब किये जा रहे हैं कि मैं कमी सर यह मारे थाने के ऑफी सरों कंस्टेबल का फिकनेस रिपोर्ट अल गूट यसर प्रेट अचा तुम यह वाईवान के मिसिंग कर रहे हैं सर हमारी टिम इंवेस्टिकेशन कर रही है हमारे है अबस्दाब से भाई में कुछ गढ़बड़े सर तुमें अधिशना ट नहीं सर फिर भी अगर जरूर थो पता देना सर मामली केस है वैसे भी लॉगडाउन मेनेजमेंट में आपको ज्यादा बड़ी टिम कर दो होते हैं सर यू करियां सर बीम सर के पच जाने के टाइम हो लिए हैं सर माना की बढ़ बाब भाया काफे गुस्यल हैं लेकिन वो हमक सर एक बात और बताना था उस दिन हमने भाया को किसी से फोन पे बात करते सुना था बबलू से मिलने का वज़ा मत पूछा कर समझा चला के मिल किसी को पीठने का प्लान बना है इस लागडाउन में दारू का इंतिजाम भी करेंगे तुमारे लिए आजा आपको तो यह नही किस से मिलने गई थी या फुलवारी शरी किस से मिलने जा रही थी और अब आप बता रही है कि बबलू किसी को पीठेने के लिए गया था तब इसका क्या समझे हम कि कुस्म ने बबलू को गायब कर दिया कि बबलू को गायब कर दिया बद कीजी सर हमारा बेटा बेटी दू इस बबलू को जानने वाले हर दोस्त हर जानकार से मिल रही है। और फिर भाई बहन के कॉल रिकॉर्ड में नए समीकरन सामने आए। सर बबलू के दोस्तों से ये नहीं पता चल रहा है कि वो उस शाम किसको पीटने वाला था। लेकिन सर बबलू और कॉस्तों दोनों के फोन उस शाम अनिसाबाद में एक साही बंद होए थी क्यानी दोनों भाई बहन उस शाम मिले होंगे। और सर कॉस्तों के कॉल रिकॉर्ड में किसी से वाली बी थी। किसका नेंबर रही ही सद नम्हानवस्ति, । यह नंबर मनियर के इड़िस्टर है और उसी शाम से बंढ़ है जब से कुस्वण और वोब्लू जोन qui पुप यह क्या है सर, हमच है किसी खुस्म बड़ु को नही कorted है, जानते नहीं हो तोogeneous Translation को पून करकते हैं सर जब जानते पुलवारी शरीफ में पुलवारी शरीफ गई ही नहीं और सर जिन कॉल रिकॉर्ट्स की आप बात कर रहे हैं सर यह हमारा पुराना नंबर है खुमारा है हमें अरी शरी अप लोगों नहीं बताया कि कुसुम का किसी के साथ अफेर नहीं था लेकिन कुसुम लगा था इस नमन नाम के लड़के के साथ फॉन पे टचमें था अप लोग जानते हैं इस लड़के को नहीं सर, हम नहीं जानते सर जी, वो नमन तो वहीं का वहीं पर है इस लड़केके हिटेटेल निकाला जी सर पर सर ये भी तो हो सकता है कि वो सच बोल रहा हो और कोई और हो जो उस फोन नंबर का गलत इस्सि publiन को फुसलाने के इड्दे से कर रहा हो लेकिन हमें बबलू का एंगल भी देखना होगा क्योंकि उसके जैसे भाई को ये बिल्कुल गवारा नहीं होगा कि कोई लड़का उसकी बहन से इतनी बात दरे तो हो सकता इसे गुस्से में उसने कुस्म को गायब किया और खुद गाया दे सार सार अनीसाबाद में जंगल के पास एक लड़की के लाश में लिए सार बहुत ही बुटल मर्ड़र ओसकता है कि लड़की के साथ रेप स्कोडिय में नइ सर और सर बबलु कुछ पता नहीं चलो हुआ सार बबलु को इसी को मार के बात गया हुँ कुस्म का भरवालों को इसनाट ले लाँ सार ये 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 य हमारे मेटी जिस ठेल के खुवारे प्रटी पशेँ प्लाश का चहरा पहेंचानना काफे मुश्किल है लेकिन हमें बौडी पर ये कपड़े मिलें क्या ये कपड़े कुसुम के? मुझाव! मुझाव! हुआ मैडम को समस्या है तो हमको बताइए ना येस ब्रदर आलोक बट हैपन अरे अभी हम न्यूज में पड़े हैं उसका फोटो भी देखें वहीं स्कूटी वाली लड़की का मडर हुआ है इका ट्रेजिक हो गया तुम रुखो हम अभी चिंटु को कॉंफरेंस पर लेते हैं एक मिन रुखो का उसकूटी वाली लड़की का मडर हो गया अभी कौन मारा भे उसको खाए अंडु कल की बात है जब हम उसे देखे थे सामने अब भूल जाओ भूल जाओ भाई अगर हम गल्ती से भी किसी को कह दी हैं कि हम उस लड़की को देखे थे तो हमारा सनी मंगल सब खराब हो जाएगा का समझे है सही बोले आलोग फ़िए ऐसा नहों जाए पुलीस हमी पर इलजाम डाल दे सर हम लोगों को तो लग रहा था कि कुसुम का रेप हुआ होगा लेकिन सर पोस्ट मर्डव रिपोर्ट ने तो कहानी बदल करग दी क्रिमिनल बहुत सातिर है हरिस वो दिखाना चा रहा है कि जैसे रेप हुआ लेकिन रिपोर्ट से साफ है कि ये मर्डर केस है और फिलाल गुनागार सिर्फ बबलो ने जरा रहा है वो जान बूझ करके ऐसा क्राइम सिन्रच के भागा है कि लगे बहन करे भाई नहीं सर ये कहानी कुछ और ही है अरे कुछ और का छोड़े दिने जी आपके रिटार्मेंट को चार दिन ही बचा है चार दिन में पकाड डाली क्रिमिनल को जानने से पहले डूट ली जी वयवाई जिस पॉस्टमाटम रिपोर्ट के आधार पर पुलिस अपना अगला क rahatने वाली थी अब उसी पॉस्टमाटम रिपोर्ट पर सवाल उठा दिया गए थी कुसुम के घरवालों ने पुलिस स्टेशन के सामने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था शांत हो जाईए शांत हो जाईए देखे कुसुम का पोस्मार्टम कराने से रिपोर्ट बदलने ही जाएगा आप लोगे तमाशना बंद किजिए हमारा सायों किजिए मीडिया इस मुद्दे को लगातार रिपोर्ट कर रहा था जिसके बाद थाने के सीनियर पुलिस ओफिसर को इस के संग्यान लेना पड़ा जो उस वक्त लॉक्डाउन से संबंदिर जूटी में वियस्त थे राजेश्वर, मालम है ना काजें का लाओ नहीं है यह सब क्या है? सर्वो मेलो को माली करता है साब, साब हमेन याय चाहिए हमारे बेटे को ठीक से ढूंडा नहीं जा रहा है और हमारे बेटी के साथ कुछ गलत हुआ है यह लोग कर रहा है कि पोस्मार्टम में स्रुफ मुर्ड़ा रहा है करना के दारे में रहरे कर जो कर रवह बंती है करेंगे ठीक है अब बाट भाइए अब कर दो लोग अटा सोको अधिया अधिया प्रीज इस अभालोगे मैं टैंशन ना यह सम्वाला सर हम लोग पूरा डेडिकेसिंग साथ जाच करने सर जो भी जाच हुई है स्टडी किये में सबसे पहले वो डड़की कहना में कुसुम उसका दबारा से पॉस्टमंट करवाना होगा अरिश बाड़ी को दबारा से पॉस्टमंट के लिए पेजवा और वो लड़की कुसम उस फुलवारी शरीप में जिस लड़के से मिलने जा रही थी वह नमन वस्थी था सर्व कुछ दूसरा ही लगता है क्योंकि नमन वस्थी के खिलाफ हमें कुछ नहीं मिला है और नमन लगातार कह रहा है कि वह नंबर उसके नाम पर रेजिस्टर तो है लेकिन उसे वह इस्तमा बबलु क्या तुम कुसम कि स्कुटी तक नहीं डून पाई सर वो लॉकडाण कोच जैसे पर सर दिनेज जी भी आज ही रिटायर हो रहे हैं सर अरे हां दिनेज जी जी सर दिनेज आज ड़े रोने वाले हैं सर एमिर्जनशी का वक्त है जब तक यह केस आज हो जादा तब त ऐसी चली जाओ निरत जी के सामने धत कुछ भी बोलती हो तुम पागल अरे साधी करनी जारी हो और वो भी घरवालों की मर्जी से काय सर मारी हो नहीं वो बात तो नहीं है पर जब भी हम अपना शाधी का बात सुनते है न तो पापा का उदास चेहरा सामने आ जाता है पताने अपना सारा खर्चा आप कैसे उठा पाएंगे? आरे दीदी, काहे टेंशन ले रियो? हम एक देड़ लग तक जोड रखें, दे देंगे पापा को. कुसम की सेकिंड पोस्माटम रिपोर्ट आ गई है. यह रिपोर्ट पहले रिपोर्ट से काफी अलग है सर? इस रिपोर्ट के मताबिक कुसम का ब्रूटल गैंग रेप हुआ था. लड़की को पैर के नाखों से लेके, सर तक गिद्धों की तरह नोचा गया. लड़की के मुह में लकड़ी के टुकड़े मिले. उसके मुह में किसी लकड़ी को थूस कर उसके वोकल कोड को डेमेज किया गया. पाइवेट पार्स को डेमेज किया गया. और वह हवान यही नहीं रुके. उसके सर पर किसी भारी पत्थर से वार्ट किया गया, जिससे उसके मौत है. मात का वक्त तकरीबन साथ बज़े और धाई बज़े के करीब कुसम ने अपनी बेहन शीतल को फोन करके बताया था कि उसकी स्कूटी खराब हो गई है हाँ शीतल लीदी वो हमारी स्कूटी खराब हो गई है अथा लड़की ने तकरीबन पांच गांटे टोर्चर सहा सर कुसुम के नाखुरे में रेपिस के स्किन के ट्रेसिज मिलें और भी चौकाने वाले पॉइंट्स हैं सर इस रिपोर्ट में सर कुसुम वन बन प्रेगनेंट थी लेकिन उसके बॉइफरेंड का कोई नामों निशान नी और हमें तो ये भी नहीं पता कि उसका भाई बबलू कहा खाया है और सबसे हराने की बात ये है कि पहली पोस्टमॉटम रिपोर्ट में ये सब मैंशन क्यों नहीं था इस एर्र के इंक्वाईरी करने होगे सर इस एर्र के पीछे कौन है? मुझे इसका हिंट मिला है सब इंस्पेक्टर राजेश्वर को सस्पेंट कर दिया गया नहीं पोस्टमॉटम रिपोर्ट ने इस केस का रुख मोड कर रख दिया था सवाल ये भी था कि क्या बबलू इसमें इन्वाल्ट था और वो अब तक गायब क्यों था पुलिस ने क्राइम सीन के एक किलोमेटर के रेडियस में फिर से छान बीन शुरू करवा दी और अब बारी थी कुस्म के माता पिता के सच जानने की बोली क्या आप लोगों को पता था कि कुस्म प्रेग्नेंट थी? सार हमको तो यह सोच के भी अजीब लग रहे कि, खुसम प्रेग्नेंटी हो सकता है बबलु के भी अजीव लगागा, उसे बहुत गुसा हो और जै बहुता आखो जाई जब उसे यह पता चला होगा, उसकी बेहन प्रेग्नेंट है बबलु कहा है बस कीजिए सर, बस कीजिए, हमने अपनी बेटी कोई है, उसके भाई के लिए परिसान है, और आपको छोगोने जा रहे है, आमाइन, सर बबलु मिल गया, लेकिन वो जिन्दा नहीं है, उसका भी मडर हो गया, सर, लाश के पास कुसम की स्कूटी और बबलु की वैक भी मिली है, सब को जाडियों से पूरी तरा से चुपाया गया था, कुसम की स्कूटी ये सीरी में खराब होई थी, बतलब बबलु कुसम को ढूंटा हुआ, यहां तक आया था, कुसम की लाश यहां से किलूमेटर दूर आया, तो पहले बबलु को यह मारा गया होगा, और इसके बाद कुसम को किड़नाप किया गया होगा, तो क्रिमिनल्स ने बबलु की लाश को यहां पे डुमकिए, उनका मकसद कुसम के सस्पेट बबलु को बनाना रहा वो, स्कूटी, बाई, बबलू, सबकुछ हैं था राजेश्वर ने अगर ठीक से छानबिन करवाई होती न तो एक केस इतना ना उरुज़ता सर शितल ने अपनी स्टेट्मेंट में काया था कि बबलू का किसी से जगड़ा हुआ था और वो अपने दोस्तों इसाथ किसी को पीठने का प्लान भी बना रहा था चला किया मिल, किसी को पीठने का प्लान बना है हो सकता है कि सब कुछ बबलू के किसी दुष्मन का किया धरा हो हो सकता है ये कुसम और बबलू के पूरे परिवार का दुष्मन हो यह यह वो भी हो सकता है, जिसने कुसम का प्रेंगन किया, जो भी है, हमें हार एंगल पार नए सिरे से काम करना होगा, विना बाक्त गवा है, बड़े को पॉस्टमाट में लिए भिजवा, प्रेट सर्थ सर, सर, नमन के कॉल रिकॉर्ड में विमल चौधरी नाम के लड़के का नमबर मिला है, सर, नमन और विमल, दोनों का नमबर उस दिन फुलवारी शरीफ में एक्टे था, जहां कुसम जाने वाली थी, सर, ये, विमल, लेकिन सर, ये इस वक्ट जेल में है, जेल में? जी सर, इसने लॉक्डाउन प्रोटोकॉल का उलंगन किया था, जब पुलिस वालों ने से पूछताज की, तो ये उनसे बहस करने लगा, पुलिस वालों ने से जेल में डाव दिये, तो थोड़ी बहसां भी करते हैं इसके साथ? मास्क लगा साथ, हम किसी कुसम को नहीं जानते हैं, वो मुझे फुलवारी शरीफ में अंकुष ने बुलाया था, कौन अंकुष? विमल, जल्दी से फुलवारी शरीफ पोँचो, फुलवारी शरीफ? अरे लेकिन बात क्या है? साथ, अंकुष बुला वहारी एक लड़की को डराना धमकाना, तो बस हम वहारी पहुच गए इसका फोन भी बंदा रहे है, पता नहीं कहां मर गई साथ, वहारी वह लड़की आने वाली थी, वह आयने ही तो हम दोनों चले गए आफ, बनार ये हो आए थे बढ़ ये है ज़ी थे वह लड़की अंच हमें तो ये नहीं मालूम कि शीक व को लड़की थी याने, जहाने साथ किए आम से कुई एमने देखा नहीं था जब को जिए हैं जिस लड़की कर तुम लगों को न रड़की है जिस हुआ कि नियमां आ सब कर जूटनारा हो रहा हां जोटने जोटोस परोड़रों क्षा में कुछा अडया नहीं जोब ता चॉण है ने किया, वेज़क अंकुष ने किया, तो उमको मालूम नहींज़ अज़ाब. कहां मिले गए अंकुष? अलग क्या सुप्त-चॉष अंग हम ने कुषुम की साथ कुछ नहीं किया, हम तो प्यार करते थी कुषुम से। कियार करते थे फिर उसे फुलवारी शरीफ में धंकाने के लिए क्यों बुला है हम फेमल सब कच बहुक चुका है तो जादा स्मार्ट बने की कोशिश मत करना वो फुलवारी शरीफ नहीं पहुंची तो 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 अनिसा बात पहुंच गया वहां पहुंच कर तो निसके भाई कुसुम को मारा है कुसुम के साथ गैंग रेप किया फिर उसका मर्डर किया अब बोल और कौन कौन चामिलता है समय हमारे यकिन किजम ने कुछ नहीं किया हम तो बस उसे समझा रहा चाहते थे कि वह हमें भूल जाए थे राफियर थनास के साथ हम इसे प्रेगन भी तुमने अंकुष एक प्रॉब्लम हो गई है हम हम प्रेगनेंट हो गए है है सिर बहुत बुरा फशे थे हम हमारे गरवालों ने हमारा रिष्टर रिच्टर रिया के साथ तै कर दिया वैसे दिखने में कुसुम जादा अच्छी थी लेकिन रिया पने पाप की एक लौती बहुत पै कुसम को फोन करता था था तो ने था वह से आच्छी लाग पास तर नमन हमारे हॉस्टिल में था हमने तब हम एद्धी उसका स्यम रख लिया था यह नमन भी तो जो बचारा था यह यादे यह बीचनिसमे हमने कुछ नहीं कैसे नहीं से बारे एक अधिन कीजिए हमारा यकि अब रो क्यों रहे हो अमरा बच्चा बहुत बिमार है हम अपने गाउ असन सोल जा रहे है मालिक अरे बाप रहे इतनी दूर और वो भी पहिदल देखा इस महामारी ने ने सब का हालत खराब कर दिया है कि अरे तुम दरो मत हम गरीबो को खाना पीना बाट रहे हैं तुम बाट रहे हैं कुमारे बच्चे को अच्छे डॉक्टर को दिखा देते हैं बाइटो हरे ने अरे ने आई आप कहीं तकलीफ उठाईगा हम चले जायेंगी आरे इसमें तकलीफ प्लिछ पाएगा बीज्ई दीजी बच्चेआ हैं आप दीज विजय थोड़ा पुनी हमेब कमाने दीजिये ना आय–एय गहाँ जाली बैठिए बैठिे गाड़ी न बैठिए बैठवजंग है बैठो बैठव बैठो यड़प टाष बैठो पाड़ी के अंतर बैठो भूदेफी से हुआ अमका अबाइब देखे उदी बश्चोगो देखे छोड़ी छोड़ी है आप ये चिंटु गाड़ी चेला भे साब जाक प्रदाँ बीड्राइब के जिखे ले हुआ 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 हाँ भी पाम कोची आ लखे दिए है अम्रा बच्चा, चुम्रेशिक नहीं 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 किया है, इसे कहते M.O. Modus operandi. अब पुलीस को यही लगेगा कि यह क्राइम भी उस लड़की को सुन के killer नहीं किया है. साला, सीखो भे हमसे कुछ. अरे, जल्दी चलो अब यहां से, और कुछ दिनों तक underground हो जाओ, यह M.O.V.M.O. कुछ बात में देखेंगे. सार, अंकुष को बहुत तोड़ा, नमन और विमल दोनों को दुबारा से रिमान के लिए, लेकिन सर कोई कुछ नहीं उगल रहा है. यह अंकुष, नमन और विमल, इन तीनों को डियने को, कुसम के नेल्स में जो स्कीं ट्रेसिस मिले थे, उनसे मैच करो. सार. अलो. अगर तुम दुनों इस जुगाड में हो, कि कुछ माल मेटरेल मिल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला. अरे बिरोजगार है हम, कुछ नहीं है हमारे पास. हाँ भाईया, लेकिन एक बार पॉकेट में हाथ तो डाली है, क्या पता, कुछ मिल जाए? अरे का है रक्षा बंदन के दिन हमारी इज़त निकाल रही हो? देखो न, यह देखो, यह देखो, हमारे पॉकेट में कुछ नहीं. यह कहां से आ गया है? भाईया, यह पक्का कुसुम ने रखे होंगे. हां भाईया, लेकिन आपस वापस लेने के लिए नहीं, यह आप ही के रक्षा बंदन का गेट है. अरे ने नहीं, रक्षा बंदन के दिन बेयन से गफ नई ले सकता है. रख लिजे ना भाईया. और वैसे भी, कौन से डॉक्टर ने काया कि रक्षा बंदन पे भाई को ये बेन को गिफ डेना है? तिनु का बुरा नहीं था हमारा बबलू असी बेरुजगारी ने उसके जपर कड़वा करती था सर, कुसुम की लाश भी हमें इसी तरह मिली थी ऐसी खून से सनावा पत्थर और ये लकड़ी का टुकुड़ा इस पर लाश के पास है सर, किलकुल वैसा ही नज़ा है सर, हो सकता है कि इसे भी कुसुम के गातलों नहीं वारा हूँ हो सकता है इसके हाथ पैर उस रसी से बाने गया कुसुम के हाथ पैर पे भी इसी तरह की निशान थे कुसुम की बाड़ी के पास कोई रसी मिली थी? नई सर, कोई रसी नहीं मिली थी आस पास चेक करो, सब जगा चेक करो सब जो रसी मिली थे पास करो अज़एवदिए, भी थे बच्चे में देजे प्रीजिये ना थे जब दो पुन्दियां हमें हमाने देजए प्रीजिये प्रॉब आफ प्रॉप अच्छ किस्का सच यहां नहीं हो रहा है शायद बैटरी डेड़ है चार्ज कर वाओ देखो किसका मुहीं, वहाँ वह वह आरत की लाश और यह चुटा बच्चा, पर इन दोनों का अपस में कितालोग तो नहीं, आमें, हो सकता है यह बच्चा उसी आरत का हो, उस आरत के साथ कुछ गलत हुआ हो, अच्छी ना जवटी में, उसका यह बच्चा यहां पर गर गया हो, और मोबा पर गच्चा करो, और यह बच्चा यह बच्चा यह बच्चा उसी आरत का था, जो एक माइगरेंट लिबर है, मेरी उसके घरवलों से बात हुई है, वो अपने बच्चे के साथ पैदा लासमसोल के लिए निखली शी निखली शी अच्छा उसी आरत का था, और ने कुछ न सर, मेरी पोस्पाटम डॉक्टर से बात है, उस लड़की के साथ भी ग्यां ग्रेप हुआ था, यानि उस मज़ूर औरत निलं को पहले मारा गया, फिर पत्थर से उसका सर को चल कर उसका चेहरा भी गड़ा था, सर मैंने क्राइम वाले दिन की हाईवे एरिया की सीचिटी व बाइटो बाइटो आप गाड़ी के अंदर पैटो अब हार बच्टो को दी इस यह चोड़ी दो गाड़ी चला हुए अब अब अगर हम तू प्लस तू फोर करें तो थेओरी यह बनती है के सिल्वर कार में उस मज़ूर और को किड़नेप किया गया होगा और किड़नेपर् अब अगर हमें इस सिल्वर कार और मुझनमें को ढूनना है तो हमें दानापूर में ढूनना होगा लेकिन सर लॉक्डॉन की वज़ा से सारे फर्नीचर के कार खाने बंद हैं वहां पर पूस्तास नहीं की जा सकती एक आइडिया है काम मश्किल जरूर है पर नामुंकिन नह अरे साब आप तिनेस जी आप तो शास्री नहींदे राते हैं तिर हहां दानापूर में एठी हमारा अपना घर है वह हम पलान किये था कि रिटार्मेंट के वाद यह ए के रहेंगे इसले हा tanto लेकिन साज यहए पीपी किट से, हरिष है अरे हरिश कैसे हो? अड़ी है तो साब ये कोरोना ड्यूटी में ये थर्मल स्क्रीनिंग का ड्यूटी भी पुलिस को ही दे दी है के सरकार? तेनेश जी अपको कुसम मुर्डर के से याद है? हाँ सर याद है कोई है शेहर में जो लड़कियों का अपना शिकार बना रहे है और हमें पूरा शेक है को इसी एरिये का है साब यहां दानापुर से? जै और हमें ये भी खाबर लगी है और जो भी है वो सिल्वर रंग की गाड़ी इस्तिमाल करता है ये का बात है चिंटू इतना अर्जेंट में काहे बुलाया हूँ यार पुलीस को पक्का हमारे बारे में सब कुछ पता चल चुका है पता चल गया लेकिन कैसे? अरे वो इंस्पेक्टर मिला था पापा को कह रहा था कि हाईवे बाले कार में किसी सिल्वर कलर की गाड़ी का इस्तमाल हुआ है आज एक खबर सुनकर देल धहल गया है एक मजदूर लड़की पांच सो किलोमेटर पैदल चल के अपने गाउं जा रही थी बेंद के रस्टी से बांध कर उसको अगवा कर लिया बलतकार किये फिर मार कर प्हेंग दिये कुछ है बाल और देखीगा पापा इस बार भी कोई पकड़ा नहीं जाएगा पुलीस के बस की बात ही नहीं है यह इंस्पेक्टर साब मिले थे आज हमको और हमको लगता है कि वो जानते हैं कौन लोग है इस कांड के पीछे कोई सिल्वर रंग की गाड़ी को ढूंड रहे हैं लेकिन हमने तो हमारी सिल्वर गाड़ी का नंबर प्लेट ही गलत लगवाए थे हम फिर कैसे पता चल गया देखो पुरानी बातों को छोड़ो अब सोचो आगे क्या करना है यार साब हम बानते क्या हमने उस मजदूर और का रेप किया और इसे मारे भी लेकिन साब अपने कुसुम के साथ कुछ भी रही किया साब सच कह रहे हैं आज साब हम उसको नहीं मारे हम बस उसका रेप किये सुन ना हो आगे बोलो और वो भी रेप करने का कोई प्लान नहीं था बस उस तो गलती से हो गया सर भाया आप आजा रही थी भाया वो फुलवारी शरीफ ना हमारी एक कलीग रहती है ना पर चुड़ बने लगियो ना तुम हम से अब एक नहीं सुनेंगे बहुत हो गया तेरा अवाज नीचे करके बात कीजिए तेरी आवाज सब उपर नीचे कर देंगे हम बहुत पर लग भाया णंड़ा वैया फूटोल करने के लिए बान दी और गाडी में डाल दीए साहब और उस लड़के की लज को वो स्कूटी और वाई को वाईपर ठिकाने लगा दिये थे साहब हम पहले सोचे के उस लड़की को भी मारी देते लेकिन साइब हमको मजा करना था तो हम थोड़ा दूर चले गए साइब हम सोचे कि वो खुदे ही थरफ थरफ के मर जाएगी लॉक्डाउन में उसे कौन देखता था उस मुख को पत्थर से नहीं मारे था सर उस मजदूर औरत को ज़रूर पत्थर मारके उसका चैड़ा बिगाड़ा था सर हम लुग में साइब हम यह सोचे थे कि कि आप लोगों को यही लगएगा कि कुसुम के ही कातिल ने उसे मारा होगा हम कासम से कह रहें हमने कुसुम के साथ कुछ भी नहीं कया Hay थे कहा हैं लेकिन यह मेरी दिनेजची से बात हुई हैं उन्होंने बताया कि वारदात वाली शाम, उनका बेटा चिंटु शाम को छे वजे घर पहुँच गया था, जबकि कुसुम का मटर साथ वजे के आसपास हुआ है, असर मैंने कन्फर्म किया है कि चिंटु के दोनों जोद, अलोक और सनी, वो दोनों भी शाम को साथ वजे अप के रामना जी, चलते हैं, मांटु, वह मांटु जिसके साथ आप उस दिन कुसुम को ढोड़ने गए, तो अस मांटु ने हमें कुछ पताया है, हमारी समझ में कुछ नहीं आ रहता साब, जब हमें पता चला कि कुसुम शादी से पैली पेट से है, अंकुष, एक प्रॉब्ल हम हो गई है, हम प्रेगनेंट हो गए है, हमारे प्रतलो की जमीन निकल गए, हमने किसी से कुछ नहीं बोला, इसी वाइब बबलु के, हमने फुकल ना भी नहीं की थी, उसे हमारा मुझ काला कर देखी, तो अब का करेंगे आप, दृतराश की तरह आप जाएंगे या उस रोज कुसुम जब सहीली से चारजर का बाहना करके निकली, तो हम समझ के, यह उसी लड़के से मिलने जा रही है, हमने पीछे से बबलु को उसके पीछे लगा लेकिन उसके पाप, बबलु का कुछ अता पता नहीं चल रहा था, हम अंटू के साथ उसे खोलने गए, अंटू को अंटू को अंटू कर देगी नहीं करने देंगा शुदू हमने मंटू सिविंती की, और इतना ही बुला कि उसका रेप हुआ था, समाज उसे नहीं अपनाता, कैसे बावा, बेटा अगर कैसा भी हो तो चलेगा, और बेटी, वो बेटी, जिसे किसी ने धोखे से गरबाती बना दिया, वो अशुद हो गए, अशुद वो नहीं, हो चाहे, हर इंसान के दो चहरे होते हैं, एक अच्छा, एक बुरा, उस इंसान को कौन से चहरे ने जकड रखा है, ये हम नहीं जानते हैं, और धोखा घा जाते हैं, इस केस में कुसम अंकुष को अच्छा समझ रही थी, जो बुरा निकला, कुसम का भाई बबलू, और उसका अपना पिता रामनाथ, वो सब के चहरे से धोखा खा गई और वो तीन दरिंदे जिन्होंने दो महिलाओं की जिंदगी बरबाद की थी, उनके वी दो चहरे थी, अपने परिवार की महिलाओं के सामने एक अच्छे इंसान का चहरा, लेकिन वही चहरा दूसरी महि अपने परिवार का ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, और देखते रहें, क्राइं पित्रोल सब्सक्राइब, जैहिद! अजयकर चहरे बरेखें, जैहिद आए इंसान का ख्याल आए जाएं, जैफ्टित रहें, सुरक्राइब, लेकिते रहें, और दूसरी और रहें, और दूसरी इंसे ह।